Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो सीरीज़ में मैं इंटीरियर्स में यूज़ किए जाने वाले लाइटिंग से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगी। लाइटिंग वीडियो सीरीज़ का ये पहला वीडियो है जिसमें मैं लाइटिंग के बेसिक्स बताऊँगी। आगे आने वाले सारे वीडियोस काफ़ी डिटेल में होंगे और अगर आप अपना घर डिज़ाइन कर रहे हो तो आपको मेरा इस वीडियो सीरीज़ में लाइटिंग से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो इसके लिए सिर्फ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है जो कि बिल्कुल फ्री है। तो चलिए सबसे पहले हम ये जान लें कि हमारे इंटीरियर्स में लाइट्स कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। काफ़ी लोगों को मैंने ये कहते हुए सुना है कि हमने already best furniture, best materials use किया है और एस्थेटिक्स पे भी काफ़ी खर्च किया है, हमें लाइटिंग्स की क्या ज़रूरत है। तो आपको बता दूँ कि अगर आपने इंटीरियर में आपने प्रॉपर लाइटिंग का यूज़ नहीं किया तो आप उस इंटीरियर आर्किटेक्चर या interior design की खूबसूरती और बारीकी का पूरा एक्सपीरियंस नहीं कर पाओगे। इसके अलावा प्रॉपर लाइटिंग से आपके इंटीरियर्स के खूबसूरत डिटेल्स जैसे कि wooden carvings, wall design, wallpaper और भी काफ़ी कुछ, ये सब विजिबल हो पाता है। प्रॉपर लाइटिंग्स की कमी में शायद ही इन डिटेल्स को कोई नोटिस करेगा। आप चाहे फर्नीचर की बात करें या फ्लोरिंग की बात करें या फिटिंग्स की बात करें या फिर फिनिशेस की बात करें, लाइटिंग आपके रूम के हर एक चीज़ को इन्हांस करता है और इसलिए इंटीरियर्स को एस्थेटिकली खूबसूरत बनाने के साथ-साथ सही लाइटिंग के सिलेक्शन से स्टाइल और कंफर्ट के बीच में परफेक्ट बैलेंस अचीव कर सकते हो, जिसका मतलब है कि लाइट्स के सही स्कीम से हम mystery, excitement, richness, calm, soft, dramatic या कोजी इन्वायरमेंट क्रिएट्स कर सकते हैं। आप लाइटिंग के हेल्प से किसी स्पेसिफिक वॉल पेंटिंग की खूबसूरती को शो ऑफ कर सकते हो। दिन में नेचुरल लाइट जो कि सनलाइट है उसकी वजह से पेंटिंग खूबसूरत और क्लियर दिखती है, बट नाइट टाइम में आपको लाइटिंग की ज़रूरत पड़ेगी। लाइटिंग के हेल्प से आप किसी स्पेस का मूड भी चेंज कर सकते हैं। सही लाइटिंग के हेल्प से जो रूम दिन में स्पेशियस दिखता है उसी रूम को नाइट में कोजी रूम में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। बट इससे पहले कि हम लाइटिंग मटेरियल्स के बारे में जानें या फिर लाइटिंग टाइप्स के बारे में जानें या लाइटिंग फिक्सचर्स के बारे में जानें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम लाइटिंग कलर टेम्परेचर के बारे में जानें और किसी भी इंटीरियर में यूज़ करने के लिए सही कलर टेम्परेचर कौन सा होगा ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो क्वेश्चन ये है कि कलर टेम्परेचर क्या है। सिंपल वे में किसी भी लाइट सोर्स से कैसा लाइट अपीयर हो रहा है इसे डिस्क्राइब करने के लिए हम कलर टेम्परेचर का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब है कि किसी भी लाइट सोर्स का कलर टेम्परेचर हमें ये बताता है कि वो लाइट वार्म दिखने वाला है या वो नेचुरल दिखने वाला है या फिर कूल दिखने वाला है, और इससे हमें पता चलता है कि जो लाइट प्रोड्यूस होने वाला है उसका लुक एंड फील क्या आएगा।
इसे केल्विन की डिग्री में मेज़र किया जाता है और ये केल्विन हज़ार से दस हज़ार के स्केल में वेरी करता है। तो टेम्परेचर जितना हायर होगा, आपका लाइट सोर्स उतना ही वाइट या कूलर दिखेगा और जितना लो होगा, आपका लाइट सोर्स उतना ही वार्म दिखेगा। आमतौर पर कमर्शियल और रेसिडेंशियल लाइटिंग एप्लीकेशन के लिए ये केल्विन टेम्परेचर 2000 केल्विन से 6500 केल्विन के स्केल में फॉल करता है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि किसी भी लाइट को इसके वार्म लाइट, कूल लाइट या डे लाइट के नाम से याद नहीं रखना है, बल्कि हमें इसे केल्विन जैसे कि 3000 केल्विन, 4000 केल्विन एक्सेट्रा के नाम से याद रखना है, क्योंकि ब्रांड टू ब्रांड ये इनके नाम डिफर करते हैं। किसी पर्टिकुलर ब्रांड में हम जिस लाइट को नेचुरल लाइट कहते हैं, किसी और ब्रांड में उस लाइट को डे लाइट कहा जाता है। तो सिंपली आपको लाइटिंग के कलर टेम्परेचर याद रखने हैं। अब केल्विन के लोअर स्केल जैसे कि 2000 केल्विन से 3000 केल्विन के स्केल में जो लाइट प्रोड्यूस होता है उसे हम वार्म लाइट कहते हैं और इनका अपीयरेंस ऑरेंजिश या येलोइश वाइट कलर में होता है। ये वार्म लाइट कोजी, काम और इनवाइटिंग एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है, जिसे हम bedroom, living room, dining room या कोई ऐसा रूम जिसे इनवाइटिंग या पर्सनल टच चाहिए वहाँ के लिए ये परफेक्ट है। इसके अलावा मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ। नॉर्मली हम फ़ोन में फ़ोटोज़ क्लिक करके उसे एडिट करने के लिए फ़िल्टर्स यूज़ करते हैं। ये फ़िल्टर ना ही कोई करेक्टर है और ना ही हमारे फ़ोटोज़ को टचअप देता है। ये फ़िल्टर सिंपली हमें लाइटिंग टेम्परेचर्स के वेरिएशंस प्रोवाइड करता है। तो इन फ़िल्टर्स में अगर हम 3000 केल्विन का टेम्परेचर यूज़ करते हैं तो सिंपली ये हमारे स्किन डिफेक्ट को हाइड करके हमारे फ़ोटोज़ को इन्हेंस करता है। तो वैसे ही हम हमारे इंटीरियर्स में 2000 केल्विन से 3000 केल्विन के लाइट्स का यूज़ किसी स्पेसिफिक पार्ट को इन्हेंस करके सराउंडिंग्स को हाइड करने के लिए या कोई इंटीरियर फिनिशेस के डिफेक्ट को हाइड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि आप किसी फाइन डाइन रेस्टोरेंट विजिट करते हैं तो वहाँ का कलर टेम्परेचर हमेशा 3000 केल्विन के आसपास होता है, जिसकी वजह से आपका सराउंडिंग्स डिम हो जाता है और प्राइवेसी क्रिएट होता है, एक वार्म और कोजी इन्वायरमेंट मिलता है। वहीं जब आप डोमिनोज विजिट करते हैं तो आपको ज़्यादा ओपननेस फील होता है, क्योंकि वे क्विक बाइट सर्व करते हैं और वे नहीं चाहते कि उनके कस्टमर यहाँ रिलैक्स्ड हो या आराम आराम से खाना खाएँ। इसके अलावा फाइन डाइन रेस्टोरेंट में 3000 केल्विन के लाइट का यूज़ करने का एक रीज़न और है कि ये आपके फूड कलर को इन्हेंस करके डिफेक्ट्स हाइड करता है। इस कलर टेम्परेचर की वजह से आप डिशेस को एक्चुअल कलर को विजुलाइज नहीं कर पाएंगे और जज भी नहीं कर पाएंगे कि सेम फ्रूट बास्केट में 2000 केल्विन से 3000 केल्विन के लाइट्स में फ्रूट्स के कलर बहुत ही इन्हेंस हो रहा है और कम से कम डिफेक्ट्स विजिबल है। वहीं एक्सट्रीम राइट साइड वाले इमेज में 4600 से 6500 केल्विन के लाइट में फ्रूट्स कलर थोड़ा डल दिख रहा है, बट यहाँ हम माइन्यूट से माइन्यूट डिफेक्ट आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट 3100 केल्विन से 4500 केल्विन के बीच में जो कलर टेम्परेचर होता है उसे हम नेचुरल वाइट या ब्राइट वाइट लाइट कहते हैं। इस टाइप का कलर टेम्परेचर जनरली कपड़ों के शोरूम में आपको दिखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपको एनर्जेटिक फील होता है और साथ ही माइनर डिफेक्ट्स या इम्परफेक्शंस भी हाइड होते हैं। इसके अलावा इस लाइट को हम स्टडी पर्पस के लिए, कुकिंग पर्पस के लिए, ऑफिस या किसी और स्पेसिफिक पर्पस या स्पेसिफिक टास्क के लिए यूज़ कर सकते हैं। 4600 से 6500 के बीच के कलर टेम्परेचर को हम कूल वाइट कहते हैं। लाइट सोर्स जिनके कलर टेम्परेचर 4600 से 6500 के बीच में होते हैं, वे ब्लूइश वाइट लाइट एमिट करते हैं। इस टाइप के लाइटिंग कलर टेम्परेचर में हमें माइनर इम्परफेक्शंस भी विजिबल होगा। इस लाइट को हम ऑफिसेस या हॉस्पिटल या कोई और कमर्शियल यूज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, जहां कलर डिस्क्रिमिनेशन बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करता है। तो अगर आपको आपके इंटीरियर को एक अच्छा लुक देना है तो आप 2000 केल्विन से 3000 केल्विन के कलर टेम्परेचर की लाइट यूज़ करिए। ये कोजी इन्वायरमेंट प्रोवाइड करेगा, बट कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें वार्म लाइट पसंद नहीं होता, उन्हें अपने घर में ब्राइट लाइट चाहिए। ऐसे केस में आप 3100 केल्विन से 4500 केल्विन के लाइट यूज़ कर सकते हैं, बट बिल्कुल भी आप 4600 से 6500 के बीच का लाइट यूज़ ना करें, क्योंकि इस कलर टेम्परेचर के लाइट्स आपके घरों को घर वाला कम और हॉस्पिटल वाले एम्बियंस का फील देगा। अप्रॉक्स 4000 केल्विन का लाइट सोर्स दोनों के बीच का सॉल्यूशन है। आपको एक अच्छा एम्बियंस भी मिलेगा और साथ ही आपको एनर्जेटिक भी फील होगा। तो ये थी सारी कलर टेम्परेचर से रिलेटेड बातें। इस वीडियो से रिलेटेड ध्यान रखने वाली इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे अपलोड करूंगी, आप उसे भी फॉलो कर लें। उम्मीद करते हैं कि आपको हम, हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आगे आने वाले वीडियोस में हम इंटीरियर में लाइटिंग के लेयर्स कैसे क्रिएट कर सकते हैं, टाइप्स ऑफ लाइटिंग और उनके मार्केट प्राइस, और साथ ही किसी पर्टिकुलर एरिया में कितने लाइट चाहिए ये कैसे कैलकुलेट करें, ये सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियोस को लाइक करना ना भूलें, जिससे मुझे ऐसे वीडियोस बनाने के मोटिवेशन मिलते रहेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.